हेलो फ्रेंड्स बीना की दुनिया में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए एक और निया डिजाइन लेकर आई हूं इस डिजाइन के लिए हमें 11 के मल्टिपल से फंदे चाहिए और चार फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं यह डिजाइन एट रो में कंप्लेट होता है फ्रंट से ऐसे दिखता है और बैक से ऐसे दिखता है यहां मैंने दस नुम्बर की सिलाई में 26 फंदे डाले हैं 22 फंदे डिजाइन के और चार फंदे एक्स्ट्रा यह हमारे डिजाइन के फर्स्ट रो है फिर्फर्ट और में में पहला पंदा बिना बोने उतारने हैं धागा अपनी तरब दो संदे ऊल्टे बुने पिर धागा पीठे 4 पंदे सीधे एक दो में तीन और यह चार फिर है अपनी तरब एक फंद उल्टा पिर धागा पीछे चार फंदे सीजह एक दो तीन जा ना पहला फंदा छोड़के हमें एक दो तीन चार पांच चे साथ आट नो दस ग्यारा इन ग्यारा फंदों पर हमारे डिजाइन पड़ेगी यह ग्यारा फंदे हमें पूरी सलाई में रिपीट करते जाने हैं फिर धागा अपनी के चार फंदे सीढ़े के मभश्य कर टीन जा एक फंदा कृण फंदह खिर दाग पीछे चार फंदे सीढ़े एक दो कि कि खिया गव्लास्ट कह दो फंदे एक एक एकस्टर फंदा सीजा खिर, उल्टी से लाई में हमारे जो फंदॉ में जैस देख रहे हैं उन्हें वैसे बुन्ना है, पहला फंदा बिना बुन्ने उतारा, दागा पीछे किया, दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, जो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, उन्हें उल्टा बुन्ना है, पर जो फंदे सीधे दिख रहे हैं, उन्हें सीधा बुन्ना है, दूसरे सलाई कंपलेट हो गया तीसी सलाई में क्या करने है तीसी सलाई भी हमें पहली सलाई के जैसे बुनने है पहला फंदा बिना बुनने उता रहा दो फंदे उल्टे फिर चार फंदे सीधे तीन चार एक फंदा उल्टा फिर चार फंदे सीधे एक दो तीन और ये चार दागा आगे दो फंदे उल्टे एक दो दागा पीछे चार फंदे सीधे तो तीन चार एक फंदा फिल्टा ये नदागे पीछे चार फंदे सीधे कर्णा अपनी तरब दो फंदे उल्टे एक फंद लंटे और एक फंदा लास्ट गया सीधा कि के मिलटे सिलाय है कि सेकाच सीलाई कि जैसे पुनने जो फंदे वाम सीधे दिख रहे वो अल्टे छार सिलाहे मैंने कंप्लेट कर ली हैं अब पांचवी सलाहे को भी हमें फर्स टोके जैसे ही बनाने हैं पहला पंदा भीन गुने उतारा और धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे फिर धागा पीछे चार फंदे सीधे धाग अपनी तरब फिर चारवंदे स्िधल फिर 1 फिर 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 4 फिर 2 सिथर इस फंदे को छॉर कर इन 11 फिर tu silwor मी पूरे शिलाई में रिपीट करते जाना 2 फिर फिर 2 सिदे then traffic of 10 इसिदे 3 फिर 2 फिर 3 कर फंदिदे एक उलटा चाड़ सीदे दो उलटे धागापनी तरफ दो फंदे उलटे धागापनी तरफ थीषॉ पंदे लिदॉर फो फंदे सबीए बपनों सबस्क्राइब हां सब्सक्राइब और ये एक फंदा सीधा उल्टी सलाई हमें Second Row के तरह ही complete करने हैं जो पंदे सीधे हैं उन्हें सीधा जो उल्टे हैं उन्हें उल्टाबुनना है छो पंदे हैं अब सातवीं सलाई में हमें क्या करना है पहला फंदा बिना बुने उतारा दागा अपने तरफ जो उल्टे में रुने बनाने में गां कि अपिन और ऌते ही ड़ागा पीछे जो हमारे घ्र पना सीधे इनको एसे शी व 1967 उतार कर कर आङे के दो फंदे पीछे लेने हैं और जो पीछे वाले दो फंदे उन्हें आगे से आगे लेकर वापस इसी सलाई में लेकर फिर इन चार फंदों को सीधा बूंदेना है कि एक कि दो दो धीन और यह पिर दागा अपनी तरफ एक फंद उल्टा धागा पीछे नी चार फंदों को उतार कर पीछे के फंदें उन्हें पीछे से आगे ले लेना है और आगे के दो फंदे आगे साइड से पीछे ले लेना है पिर इन चार फंदों को सीधा बुनने है कि एक कि दो कि तीन और यह चाह यहां हमारे एक डिजैन कतम होता है फिर दूसर डिजैन शुरूता है दो फंदे उल्टे तागा पीछे इन चार सीधे पंदों को उता रहा और जो आगे फंदे हैं उन दो फंदों को पीछे से पीछे लेना है और पीछे वाले दो फंदों को आगे साइड से आगे लेकर वापस इसी शलाई में लेकर चार फंदे सीधे बुन देने है फिर धागा अपनी तरब एक पंदा उल्टा फिर धागा पीछे चार फंदों को तारः फिर के दो फंदे पिछे साइड से आगे लेने हैं और आगे के दो फंदे आगे साइड से पिछे ले लेने हैं और वापस इस सलाई में लेकर इन्हें सीधा बुन देना है एक, दो, तीन, चार श्वार्लीह ले नीडरी हदे इस एडले और दूसरे बनीर में पहले बारीफंदे साइड ले जापने जापने दे पिपना सीथा जार फंदे गुल्टे पिर दाग पीचे दो फंदे सीदे दगापने तरफ जार फंदे विल्टे दो तीन और यह चाह फंदा सीधा फिर चार फंदे उल्टे तीन और यह चाह फिर दो फंदे उल्टे और लास्ट का एक फंदा उल्टा इस तरह हमारे यह आठ सलाईयों को डिजैन कंपलेट होता है इन्हें आठ सलाईयों को हमें रपीट करते जाने है छे सलाईया हमें दो उल्टे चार सीधे एक उल्टा चार सीधे फिर दो उल्टे चार सीधे एक उल्टा चार सीधे इसी तरह रिपीट करते जाने हैं यहां तक हमारा डिजैन बनता है दो फंदे उल्टे चार सीधे एक उल्टा चार सीधे इन्हें को हमें रिपीट करते जा तो इस तरह में छे सलाइयां बनानी है और सात्वी सलाइय में हमारा डिजैन बनता है आप भी एडिजैन बनाए है और बनकर हमारे डिजैन ऐसे दिखता है तो आप बताएं मुझे ये डिजैन आपको कैसे लगा और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकोन को जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिलती है तेंक यू